Hello everyone, welcome to our YouTube channel only UPSSSC। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। और लेक्चर को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल भी हिट कर दीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल पाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। फर्स्ट क्वेश्चन है, जहांगीर द्वारा किसी कंपनी को सूरत में कारखाना लगाने को अधिकृत किया गया था? ऑप्शन ए है फ्रांसीसी East India Company, option B है United East India Company, option C है पुर्तगाली East India Company and option D है इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी। तो जहांगीर द्वारा किस कंपनी को सूरत में कारखाना लगाने के लिए स्वीकृति दी गई थी? तो इसका सही आंसर है guys option D, English East India Company. Option D इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर टू है, पृथ्वीराज चौहान के विरुद्ध मोहम्मद गौरी के आक्रमण के समय कन्नौज पर निम्नलिखित में से किस वंश का शासन था? ऑप्शन ए है चंदेल वंश का, ऑप्शन बी है प्रतिहार वंश का, ऑप्शन सी है पाल वंश का एंड ऑप्शन डी है गहड़वाल वंश का। तो पृथ्वीराज चौहान के विरुद्ध मोहम्मद गौरी के आक्रमण के समय कन्नौज पर निम्नलिखित में से किस वंश का शासन था? तो यह शासन था गहड़वाल का। क्वेश्चन नंबर थ्री है, गुप्त स्वर्ण मुद्रा को कहा जाता है। ऑप्शन ए है कारवापड़, ऑप्शन बी है दिनार, ऑप्शन सी है निस्क एंड ऑप्शन डी है सुवर्ण। तो गुप्त स्वर्ण मुद्रा को क्या कहा जाता है? तो इसको दिनार कहा जाता है। दिनार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, जैन धर्म में संलेखना से तात्पर्य है। ऑप्शन ए है लेखन पद्धति, ऑप्शन बी है उपवास द्वारा प्राण त्याग, ऑप्शन सी है तीर्थंकरों की जीवनी एंड ऑप्शन डी है भित्ति चित्र। तो जैन धर्म में जो संलेखना वर्ड होता है इसका तात्पर्य क्या है, मतलब इसका मतलब क्या होता है? तो इसका सही आंसर है गाइज ऑप्शन बी, उपवास द्वारा प्राण त्याग। उपवास द्वारा अगर आपने प्राण त्याग किया है तो उसका अर्थ होता है उसे जो है संलेखना कहा जाता है। इसे आप लोग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए है अलेक्जेंडर कनिंघम ने, कनिंघम को, ऑप्शन बी है जॉन मार्शल को, ऑप्शन सी है मार्टिमर व्हीलर को एंड ऑप्शन डी है जेम्स प्रिंसेप को। तो जो भारतीय पुरातत्व है इसका जनक किसे कहा जाता है? तो इसका जनक जो है अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है। इसे आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, 1833 के चार्टर एक्ट के कुछ प्रावधान थे, नीचे दिए गए कोड के आधार पर सही उत्तर चुनिए। जो 1833 के तहत कुछ चार्टर एक्ट के कुछ प्रावधान थे तो उसमें से इनमें से कौन सा प्रावधान था आप लोगों को बताना है। ऑप्शन ए है इसने कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया, ऑप्शन बी है इसने गवर्नर जनरल को परिषद में एक विधि सदस्य सम्मिलित किया, ऑप्शन सी है इसने प्रेसिडेंसियों के कानून बनाने के अधिकार को वापस ले लिया। एंड ऑप्शन डी है इसने फोर्ट विलियम के गवर्नर जनरल का नाम बदलकर भारत का गवर्नर जनरल कर दिया। तो इसमें से कौन सा सही है गाइस? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी सत्य हैं। इसमें जो है इसका सारे आंसर जो है यह सही हैं। इसने कंपनी के व्यापारी का एकाधिकार को समाप्त कर दिया, इसने गवर्नर जनरल का परिषद में एक विधि सदस्य सम्मिलित किया, इसने प्रेसिडेंसियों के कानून बनाने के अधिकार को वापस ले लिया एंड इसने फोर्ट विलियम के गवर्नर जनरल का नाम बदलकर भारत का गवर्नर जनरल कर दिया। ये जो चारों ऑप्शन हैं ये चारों सही हैं, इसे आप लोग याद रखिएगा। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी सदस्य सभी सत्य हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 1931 में कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में भाग लेने वाले नेता कौन थे? तो पहले आप लोगों को पता होना चाहिए कि गोलमेज सम्मेलन या कितने हुए थे। तो गोलमेज सम्मेलन जो है यह तीन हुए थे। पहला जो है यह कब हुआ था? यह हुआ था 1930 में। दूसरा कब हुआ था? दूसरा हुआ था 1931 में। तीसरा 1932 में। और आपसे पूछा जाता है कि ऐसा कौन सा गोलमेज सम्मेलन था जिसमें ऐसा कौन सा पर्सन था जिसने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया, ऐसा कौन सा नेता था? तो वो थे भीमराव अंबेडकर। भीमराव भीमराव अंबेडकर जो थे इन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। और ये जो पूछा गया है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 1931 में कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में किसने भाग लिया था, तो इसका सही answer option A Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ने जो है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। और अगर आपसे तीनों पूछा जाता है तो भीमराव अंबेडकर ने लिया था। और आपसे पूछा जाता है कि पहला गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था, तो यह 1930 में हुआ था, दूसरा 1931 में हुआ था, तीसरा 1932 में हुआ था। तो आपको सारे पॉइंट्स क्लियर कर दिए गए हैं जिससे आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। आप लोग इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर एट है, अखिल भारतीय राजनीति में गांधी का पहला साहसिक कदम कौन सा था? ऑप्शन ए है असहयोग आंदोलन, ऑप्शन बी है रौलट सत्याग्रह, ऑप्शन सी है चंपारण आंदोलन एंड ऑप्शन डी है दांडी यात्रा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, चंपारण आंदोलन जो था यह गांधी का पहला साहसिक कदम था। और यह कब हुआ था? यह 1917 में हुआ था। और सर रौलट सत्याग्रह यह हुआ था 1919 में। और असहयोग आंदोलन कब हुआ था? तो यह हुआ था 1920 में। और दांडी यात्रा यह 1919 में। ये मैंने आप लोगों को सारे पॉइंट्स बता दिए दिए हैं कि कौन सा आंदोलन जो है कब हुआ था। तो असहयोग 1920 में हुआ था, रौलट सत्याग्रह 1919 में, चंपारण 1917 में एंड दांडी यात्रा 1919 में। आप लोग इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। और अगर आपको लेक्चर पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, बंगाल का विभाजन करने वाला गवर्नर जनरल कौन था? ऑप्शन ए है कर्जन, ऑप्शन बी है कैनिंग, ऑप्शन सी है मिंटो एंड ऑप्शन डी है मेयो। तो जो बंगाल का विभाजन करने वाला गवर्नर जनरल था इसका नाम क्या था? तो इसका नाम था लॉर्ड कर्जन। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। और बंगाल का विभाजन जो है कब हुआ था? तो यह 1905 में हुआ था, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, अठारह सौ सत्तावन में किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? ऑप्शन ए है लॉर्ड कैनिंग ने, ऑप्शन बी है लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, ऑप्शन सी है लॉर्ड वेलेजली ने एंड ऑप्शन डी है लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने। तो अठारह सौ सत्तावन में किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? तो यह जो है लॉर्ड कैनिंग ने बनाया था। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, उच्चतम लवणता पाई जाती है, मतलब सबसे ज़्यादा नमकीन पानी किसमें पाया जाता है, कौन से सागर में? तो ऑप्शन ए है मृत सागर में, ऑप्शन बी है लाल सागर में, ऑप्शन सी है महान साल्ट झील संयुक्त राज्य अमेरिका में एंड ऑप्शन डी है वान झील टर्की में। तो उच्चतम लवणता कहाँ पाई जाती है? तो यह जो है वान झील टर्की में पाई जाती है, और वान झील टर्की इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन है जलवाष्प निचले वायुमंडलीय की अतिपरिवर्ती गैस है, ऑप्शन बी है अधिकतम तापमान की मेखला विषुवत रेखा के सहारे पाई जाती है, ऑप्शन सी है शीत कटिबंध उभय गोलार्धों ध्रुवीय वृत्त एवं ध्रुवों के बीच उपस्थित है, ऑप्शन डी है जेट वायुधाराएं अत्यधिक ऊंचाई की हवाएं हैं जो धरातलीय मौसमी दशाओं को प्रभावित करती हैं। तो इसका सही आंसर इसमें से कौन सा गलत है ये भी आप लोग पढ़ लीजिएगा कि कौन सा सही नहीं है पूछा गया है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, अधिकतम तापमान की मेखला विषुवत रेखा के सहारे पाई जाती है, ये जो है रॉन्ग है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, लवणीय जल में उगने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? ऑप्शन ए है हाइड्रोफाइट्स, ऑप्शन बी है मीजोफाइट्स, ऑप्शन सी है हेलोफाइट्स एंड ऑप्शन डी है थैलोफाइट्स। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है लवणीय जल में उगने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? तो यह जो है हेलोफाइट्स कहलाते हैं। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है, हेलोफाइट्स। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों में नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। तो सूची वन में जो है यह जगहें दी गई हैं और सूची टू जो है यहाँ पे, सूची टू हो गया यहाँ पे, तो इसमें जो है यह कौन सी जगह जो है यह कहाँ उपस्थित है, तो ये आप लोगों को मिलान करना है। तो आपको बताना है कि दिल्ली जो है ये किस चीज़ के लिए जाना जाता है, तो यह उष्ण आर्द्र, ऑप्शन सी से, सॉरी अर्ध शुष्क होगा, दिल्ली जो है यह अर्ध शुष्क होगा।
दिल्ली जो है यह अर्ध अर्ध शुष्क होगा और मुंबई जो है यह उष्ण आर्द्र होगा, उष्ण आर्द्र होगा और जोधपुर जो है यह शुष्क होगा एंड शिलांग जो है यह आर्द्र होगा। इसे भी आप लोग याद रखिएगा कि दिल्ली जो है यह अर्ध शुष्क होगा, मुंबई उष्ण आर्द्र होगा, जोधपुर शुष्क होगा एंड शिलांग जो है यह आर्द्र होगा। इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखिएगा। तो इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन सी दो तीन एक चार, दो तीन एक चार जो है इसका सही आंसर है गाइस। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत का द्वितीय सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? ऑप्शन ए है आंध्र प्रदेश, ऑप्शन बी है बिहार, ऑप्शन सी है महाराष्ट्र एंड ऑप्शन डी है पश्चिम बंगाल। इसका सही आंसर है गाइस ऑप्शन सी महाराष्ट्र जो है यह अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत का द्वितीय सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य है। और ये पूछा जाता है कि दो जनगणना जो है किसके शासनकाल में की गई, तो यह लॉर्ड मेयो, मेयो के शासनकाल में की गई। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, एंट्री पार्ट व्यापार से तात्पर्य है। ऑप्शन ए है निर्यात व्यापार, ऑप्शन बी है आयात व्यापार, ऑप्शन सी है तटीय व्यापार एंड ऑप्शन डी है निर्यात के लिए आयात की गई वस्तुएं। तो एंट्री पोर्ट से व्यापार से क्या तात्पर्य है? तो इससे जो है निर्यात के लिए आयात की गई वस्तुएं, इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए। तो इसमें जो है कारखाने दिए गए हैं और ये कारखाने जो है कौन से राज्य में स्थित हैं ये आप लोगों को बताना है, कौन सा कारखाना कौन से राज्य में स्थित है। तो तटीपाका, कोयली, नागापट्टिनम एंड नुमालीगढ़ यह कौन से राज्य में स्थित हैं, ये आप लोगों को सारे मेल से बताने हैं। तो तटीपाका जो है यह आंध्र प्रदेश में स्थित है, कोयली जो है यह गुजरात में स्थित है और नागापट्टिनम जो है तमिलनाडु में स्थित है एंड जो नुमालीगढ़ है यह आंध्र नुगा नुमालीगढ़ जो है यह कहाँ पे स्थित है? तो यह जो है असम में है। नुमा नुमालीगढ़ जो है यह असम में है। तो इसका सही आंसर होगा गाइस ऑप्शन बी। तटिपाका जो है आंध्र प्रदेश में स्थित है, कोयली जो है यह गुजरात में है, नागापट्टिनम जो है तमिलनाडु में है एंड नुमालीगढ़ जो है असम में है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है गाइस। अगर आपको लेक्चर पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
क्वेश्चन नंबर एटीन है, निम्नलिखित में से किस समिति ने भारत में कृषि जोत कर का सुझाव दिया था? ऐसी कौन सी समिति है जिसने कृषियों को जोतने, जोत कर का सुझाव दिया था? ऑप्शन ए है राज समिति, ऑप्शन बी है वाचू समिति, ऑप्शन सी है कार्वे समिति एंड ऑप्शन डी है मराठे समिति। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए राज्य समिति। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, बैंक दर का आशय क्या है? ऑप्शन ए साहूकारों द्वारा लिए जाने वाला ब्याज दर, ऑप्शन बी है अनुसूचित बैंकों द्वारा ली जाने वाली ब्याज दर, ऑप्शन सी है बैंकों, बैंकिंग संस्थान की लाभ दर एंड ऑप्शन डी है केंद्रीय बैंक द्वारा ली जाने वाली आधिकारिक ब्याज दर। तो बैंक दर जो है इसका अर्थ क्या होता है? या तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, केंद्रीय बैंक द्वारा ली जाने वाली आधिकारिक ब्याज दर। इसका आशय जो है बैंक दर का ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, अवमूल्यन तब अधिक कारगर होता है जब ऑप्शन ए विदेशों में निर्यात मांग की लोच अधिक हो, ऑप्शन बी है कम हो, ऑप्शन सी है आयात की लोच कम हो एंड ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो अवमूल्यन तब अधिक कारगर होता है जब जब जो है विदेशों में निर्यात की मांग की लोच अधिक हो। कोई ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, वह न्यूनतम जनसंख्या कितनी है जिसके नीचे तिहत्तरवें संशोधन अधिनियम के उपबंध के उपबंध के अनुसार मध्यवर्ती स्तर पर पंचायत पंचायतें गठित नहीं की जा सकती? मतलब जो है कितनी जनसंख्या कम होगी तो उसमें जो है पंचायतें गठित नहीं की जाएंगी, कितनी संख्या के नीचे जो है। तो इसका सही आंसर है गाइस ऑप्शन बी, बीस लाख से नीचे अगर जनसंख्या होती है तो उसके नीचे जो है पंचायतें गठित नहीं की जाएंगी मध्यवर्ती स्तर पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, निम्न में से किस विषय पर राष्ट्रपति के लिए मंत्रिपरिषद से सलाह लेना आवश्यक नहीं है? ऑप्शन ए है राजपूत राजदूतों की नियुक्ति, ऑप्शन बी है विधेयकों पर स्वीकृति देना, ऑप्शन सी है राज्यपाल द्वारा प्रेषित विधायकों पर स्वीकृति एंड ऑप्शन डी है लोकसभा भंग करना। तो इसका सही आंसर है गाइज ऑप्शन बी, विधेयकों पर स्वीकृति देना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, एक को कथन ए तथा दूसरे का कारण आर है कहा गया है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, हम न्यायिक पुनर्विलोकन की व्यवस्था देखते हैं। ऑप्शन ए है केवल भारत में, ऑप्शन बी है केवल यूके में, ऑप्शन सी है केवल यूएसए में एंड ऑप्शन डी है भारत और यूएसए दोनों में। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का सही आंसर है गाइज ऑप्शन डी, भारत और यूएसए दोनों में न्यायिक पुनर्विलोकन की व्यवस्था देखी जाती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, निम्न रक्त वर्ग में सर्वाधिक सर यूनिवर्सल डोनर कौन सा है? ऑप्शन ए है बी, ऑप्शन बी है ओ एंड ऑप्शन सी है ए एंड ऑप्शन डी है ए बी। तो यूनिवर्सल डोनर मतलब जो सबको अपना रक्त दे सकता है तो, तो वो है ओ। और जो सर्वग्राही कौन सा है, जो सबसे ले सकता है, तो वह ए बी है। ए बी जो है यह सर्वग्राही है, ए बी सर्वग्राही है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। ए बी सर्वग्राही है और ओ जो है यह सर्वदाता है, सर्वदाता, इसे भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, डीएनए की द्विकुंडलिनी संरचना किस किसके द्वारा की गई थी? बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, आप लोगों को वैसे पता ही होगा इसका आंसर क्या है, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ। ऑप्शन ए है जैकब तथा मोनोड, ऑप्शन बी है वाटसन तथा Crick, option C H G Khorana and option D है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है गाइज ऑप्शन बी, वाटसन तथा क्रिक ने जो है डीएनए का द्वि मॉडल दिया था। इसे भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, स्वर्णकारों द्वारा प्रयोग में आने वाला एक्वारेजिया निम्नलिखित को मिलाकर बनाया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है एक्वारेजिया जो है या किससे मिलकर बनता है? तो ऑप्शन ए है नाइट्रिक अम्ल तथा सल्फ्यूरिक अम्ल, ऑप्शन बी है नाइट्रिक अम्ल तथा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ऑप्शन सी है सल्फ्यूरिक अम्ल तथा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एंड ऑप्शन डी है सिट्रिक अम्ल तथा बेंजोइक अम्ल। तो जो एक्वारेजिया है या किससे मिलकर बनता है? तो यह मिलता है नाइट्रिक अम्ल तथा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, प्रत्यावर्ती विद्युत धारा को दिष्ट विद्युत धारा में परिवर्तित किया जाता है। ऑप्शन ए है डायनमो द्वारा, ऑप्शन बी है मोटर द्वारा, ऑप्शन सी है ट्रांसफार्मर द्वारा एंड ऑप्शन डी है रेक्टिफायर द्वारा। तो प्रत्यावर्ती विद्युत धारा को दिष्ट विद्युत धारा में परिवर्तित किया जाता है या किसके द्वारा किया जाता है? तो यह जो है रेक्टिफायर द्वारा किया जाता है। रेक्टिफायर इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी, ये है आज का लास्ट क्वेश्चन। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बिल भी हिट कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, पायर हीलियोमीटर का प्रयोग निम्नलिखित में से किसे नापने के लिए किया जाता है? ऑप्शन ए है सन स्पॉट को, ऑप्शन बी है सोलर रेडिएशन को, ऑप्शन सी है हवा ताप को एंड ऑप्शन डी है पौधों के ताप को। तो पायरल हीलियोमीटर जो है इसका प्रयोग किसको नापने के लिए किया जाता है? तो इसका सही आंसर है guys option B, solar radiation को मापने के लिए पायर हीलियोमीटर का प्रयोग किया जाता है। तो आज आपको थर्टी क्वेश्चन कराए गए हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग ज़रूर से देख लीजिएगा लेक्चर को। अगर आपको लेक्चर पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिएगा और कीप सपोर्टिंग गाइस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।